मथुरा के वृंदावन का टूर बनाएं तो जरूर देखें निधिवन। तुलसी तो आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन यहाँ की तुलसी अलग ही है। वहीं वृक्षों की शाखाएं नीचे की ओर हैं। यहाँ शाम होने के बाद नहीं जाता है। यहाँ कोई मान्यता है कि आज भी कन्हैया रास रचाते हैं। अगर आप धार्मिक पर्यटन के शौकीन हैं तो एक बार मथुरा वृंदावन का प्लान जरूर बनाएं। यहाँ मौजूद है निधिवन। ये स्थान बेहद पवित्र, धार्मिक और रहस्यमय है। इस लेख में आज हम आपको बताते हैं कि ऐसा कौन सा रहस्य है जो इस जगह को खास बनाता है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि विदेशी पर्यटक भी इस जगह की ओर खींचे चले आते हैं। निधिवन की मान्यता है कि यहाँ आज भी हर रात कृष्ण गोपियों संग रास रचाते हैं। यही कारण है कि सुबह खुलने वाले निधिवन को संध्या आरती के बाद बंद कर दिया जाता है। इसके बाद निधिवन में कोई नहीं रहता है। निधिवन में दिन में रहने वाले पक्षी भी शाम होते ही इस वन को छोड़कर चले जाते हैं। निधिवन में तुलसी के पेड़ हैं। यहाँ तुलसी का हर पौधा जोड़े में है। मान्यता है कि जब श्री कृष्ण और राधा रासलीला करते हैं तो ये तुलसी के पौधे गोपियां बन जाती हैं और सुबह होने पर तुलसी के पौधे में परिवर्तित हो जाते हैं। यहाँ लगे वृक्षों की शाखाएं ऊपर की ओर नहीं बल्कि नीचे की ओर बढ़ती हैं। ये पेड़ ऐसे फैले हैं कि रास्ता बनाने के लिए इन पेड़ों को डंडे के सहारे रोका गया है। निधिवन के अंदर ही है रंग महल है, जिसके बारे में मान्यता है कि रोज रात यहाँ पर राधा और कृष्ण रास रचाते हैं। रंग महल में राधा और श्री कृष्ण के लिए रखे गए चंदन की पलंग को शाम सात बजे के पहले सजा दिया जाता है। पलंग के बगल में एक लोटा पानी, राधा जी के श्रृंगार का सामान और दातुन संग पान रख दिया जाता है। रंग महल के पट सुबह पाँच बजे खुलते हैं। उस समय बिस्तर अस्त व्यस्त, लोटे का पानी खाली, दातुन कुची हुई और पान खाया हुआ मिलता है। रंगमहल में भक्त केवल श्रृंगार का सामान ही चढ़ाते हैं और प्रसाद स्वरूप उन्हें भी श्रृंगार का सामान मिलता है। निधिवन के समीप बने घरों में वन की तरफ खिड़कियां नहीं हैं। स्थानीय लोगों का मानना है कि शाम के बाद कोई इस वन की तरफ नहीं देखता। जिन लोगों ने देखने का प्रयास किया वे अंधे हो गए या फिर पागल हो गए। कुछ लोगों ने वन की तरफ बनी खिड़कियों को ईंटों से बंद कर रखा है, जिससे कोई चाहकर भी इस वन की तरफ नहीं देख सके। वृंदावन में ऐसे कई बुजुर्ग हैं जो इस वन से जुड़ी कई रहस्यमय कहानियां बताते हैं। श्री निधिवनराज निज वृंदावन में यमुना जी के समीप एक बहुत ही रमणीक कुंज है। यहाँ अद्भुत आनंद की अनुभूति होती है। निधिवन ही वास्तविक नित्य वृंदावन है। यहाँ विशाल तुलसी के वृक्ष है। बिना जल स्रोत एवं जड़ के ये वृक्ष मानो एक दूसरे का हाथ पकड़ नृत्य कर रहे हो। कहा यह भी जाता है कि कृष्ण की सखियां ही तुलसी वृक्ष है। इतना विशाल तुलसी वन अन्यत्र कहीं भी नहीं है, सामान्य झाड़ी नहीं।
यह लगभग पंद्रह सौ ई में स्वामी श्री हरिदास जी चौदह सौ अस्सी एक पाँच सात पाँच ई का आगमन हुआ था, जिनका प्रकाट्य वृंदावन के निकट राजपुर में अपने ननिहाल में हुआ था। इनके पिता श्री आशुधीर थे। स्वामी जी अपने स्वरूपगत दिव्यता तथा अगाध प्रेम से अपने स्वामी श्यामा कुंज बिहारी की नित्य लीला का रसास्वादन किया करते थे। उनके भजन का प्रताप आज भी निधिवन की उज्ज्वलतम मधुरता के रूप में परिलक्षित हो रहा है। स्वामी जी ने नित्य विहार को प्रकाशित किया। सहज जोरी प्रकट भई, रुचि के प्रकाश परस्पर विहरन लागे, उनके पहले दो पद है। उनके आत्मस्वरूप स्वामी श्यामा कुंजा विहारी सहज जोरी है, जो शाश्वत है और अपनी रुचि के वश विहार में रत है। श्री हरिदास जी समाधि अवस्था में सदा इन्हीं का दर्शन करते रहते थे। वे एकांतता से अपार रस समुद्र को अपने हृदय में रमाए रहते थे। कभी रसावेश में मधुर वाणी से जो गाते थे, वह उनके परम शिष्य श्री विठल विपुल कंठस्थ कर लेते थे। यही पद संग्रह केलिमाल कहलाता है, जिसमें निधिवन की सहज माधुरी पल्लवित हुई है। निधिवन में ही वह लीला प्रवेश कर गए। उनकी बैठक ही निधिवन राज में उनकी समाधि कहलाती है। दोनों पार्श्व में स्वामी जी के शिष्य विठल विपुल जी एवं प्रशिष्य विहारिंदास जी की समाधि है। निधिवन के उन स्थानों पर जहां वृक्ष नहीं थे, वहां कुछ नवीन मंदिर बन गए हैं। अन्यथा निधिवन का स्वरूप प्राचीन है। निधिवन का परकोटा भी पहले पहल सोलह सौ दस ई के लगभग बन चुका था। यही विठल विपुल जी के निमित्त स्वामी जी ने बांके बिहारी जी का स्वरूप उद्घाटित किया था। बिहारी जी का प्राकट्य स्थल घेरा परिक्रमा में है। स्वामी जी वृंदावन में आने वाले सर्वप्रथम महापुरुष थे। स्वामी जी ने ही वृंदावन श्री को स्थापित किया। बादशाह अकबर स्वामी जी के शिष्य तानसेन के साथ उनके दर्शनार्थ आया था, लगभग ही पंद्रह सौ तिहत्तर। आधुनिक युग में भी निधिवन में ही पूर्ण जीवंतता है, जो न केवल आध्यात्मिकता की उच्चतम गहराई को संजोए हुए है, साथ ही आधुनिक प्रौद्योगिक मनुष्य तक को भगवदानुभूति से आप्लावित करती है। कुछ भक्तों का आग्रह है कि यहाँ रात्रि में रास होता है। स्वामी जी की रसरीति में ब्रिज लीला का कोई स्थान नहीं है। उनके जुगल किशोर ही यहाँ के आराध्य है, जिनके सानिध्य का दिक काल से परे प्रतिक्षण एक रस आस्वादन मिलता है। इस स्वानुभूति के लिए स्वन्य निधिवन की महिमा अक्षुण्ण है। अतः श्रीनिधिवनराज वृंदावन रस का सार सर्वस्व है।